प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण पर महिला और बाल विकास मंत्रालय के बजट के बाद वेबिनार को संबोधित किया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि देश में हर क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ी है। नारी शक्ति भारत की प्रगति की गति और पैमाने को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। पीएम मोदी ने कहा कि इस बजट में प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अस्सी हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। पिछले नौ सालों में महिला स्वयं सहायता समूहों ने छह दशमलव एक पाँच लाख करोड़ रुपए का ऋण लिया है।
पीएम आवास योजना के लिए करीब अस्सी हजार करोड़ रुपए रखे गए हैं। ये राशि देश की लाखों महिलाओं के लिए घर बनाने में काम आएगी। भारत में बीते वर्षों में पीएम आवास योजना के जो तीन करोड़ से अधिक घर बने हैं, उनमें से अधिकांश महिलाओं के ही नाम है। आप कल्पना कर सकते हैं, वो भी एक जमाना था जब महिलाओं के लिए न तो कभी खेत उनके नाम होते थे, न खलिहान उनके नाम होते थे, न दुकान होती थी, न घर होते थे। आज इस व्यवस्था से उन्हें कितना बड़ा सपोर्ट मिला है।
पीएम ने जिस वेबिनार को संबोधित किया उसका विषय आने वाले कल में महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण बढ़ाना था। पीएम मोदी लगातार केंद्र के बजट को आसानी से समझने और दिशा निर्धारित करने के लिए पोस्ट बजट वेबिनार कर रहे हैं।